सवाई माधोपुर स्थित रणथंभौर नेशनल पार्क में अनियमितताओं का दौर लगातार जारी है। विभागीय अधिकारियों की अनदेखी एवं लापरवाही के चलते रणथंभौर में बाघ, बाघिन और शावकों की लगातार मौत हो रही है। वहीं वनाधिकारी पर्यटन में व्यस्त है। ऐसी ही एक दुखद घटना रविवार शाम को घटित हुई, जब हिंदवाड़ गांव में बाघ टी 58 की मौत हो गई। दरअसल रविवार सुबह जंगल से निकलकर बाघ टी 58 हिंदवाड़ गांव के खेतों में जा पहुंचा था, जहां बाघ ने एक भैंस का शिकार किया था, जिसकी सूचना ग्रामीणों ने वन विभाग को दी थी। सूचना के बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची थी और बाघ की मॉनिटरिंग व ट्रैकिंग शुरू की गई। लेकिन इसी दरमियान बाघ टी 58 की संदेशापद मौत व वन विभाग की कार्य प्रणाली पर बड़े सवाल खड़े कर रही है। वन विभाग से मिली जानकारी के अनुसार बाघ टी 58 की उम्र करीब 12 साल थी। बाघ का पोस्टमार्टम सुबह नाका राजबाग पर किया जाएगा। फिलहाल मृत बाघ टी 58 के शव को नाका राजबाग स्थित वन्यजीव मोर्चरी में रखवाया गया है। बाघ की मौत के कारणों का खुलासा पोस्टमार्टम के बाद ही हो पाएगा।